अब मिलेगी सभी को सरकारी जौब विजिट कीजिए अभी रोजगारकीखोट.com देश के सभी सरकारी विवागों की वेकेंसी की जनकारी अब सबसे पहले पाएं रोजगारकीखोट.com पर विजिट करें अभी www.rojgarkicourt.com जै हिंद साथियो फ्रेंड्स यदि आप सभी ने अभी तक अपना इंडियन एरफोर्ड नौन कॉमबेट की बरती में अपना आबिदन नहीं किया है और आपकी एज रिमिट साड़े सत्रह से लेकर 21 साल है तो मैंने आपको लिंक की वीडियो का कमेंट और डिस्किर्शन में करा दिया है आप 2 सेप्टेंबर 2024 से पहले इस बरती के लिए आभीदन कर सकते हैं आप सभी के आभीदन करने के बाद कुछ कॉमन आपके सवाल जवाब निकल के आ रहे थे आज की वीडियो में जितने भी आपके सवाल जवाब हैं उन सभी को मैं किलियर करने का प्रयास आँगा देकि आपके यह यह रही देखिये आपके ऍैक्णी योजना के टह दे आप सभी की रहने बालिया आपके आप यहांפर यह तीर वह आपकी यह रूपए रहेगी आपको तेज़ाइसाजार सौर फे आपको इनए अबसे आपको सेलरी आप prosे अबक को मिलने वाले प्र्विद्टि की सब्ने़ों तो श्यमा निटी पैकेज्र दृ enjoy मिन आपको लगए 12 लाक रुपे आप सभी को यहां पर सीवा निदी पैकेज के रूप में आप सभी को यह पर फ्रेंट्स दिये जाएंगे अभी फ्रेंट्स आपका second जहाँ पर जो आपका question था कि भाई यहां पर बढ़री मिलेगी हमें या नहीं मिलेगी तो फ्रेंट्स मैं आपके non combat की बढ़ती है इसमें आपकी जो भी आपके यहां पर job रहेगी जो वहां पर आपको काम दिया जाएगा उसी के according आपके अलग-अलग वर्दी रहेगी लेकिन आप जो इंडियन एरपोर्स में वर्दी देखते हो वो आपको वर्दी यहां पर नहीं मिलेगी आपक आपके यहां पर जो आपका admit card आएगा वो आपका यहां पर फ्रेंट्स पोस्ट आपस के द्वारा आएगा इन्हीं कि आपका जो भी आपके गाउंवे सिटी का डांकिया इन्हीं जो आपके यहां का postman है वही आपके घर पर आपका home delivery आपका admit card दे कर जाएगा और आपका admit card कब आएगा तो friends आपके 10 September से आप सभी कहां पर admit card आने शुरू हो जाएंगे और last week जो आपका September का है उसमें आप सभी कहां पर exam भी conduct करा लिये जाएगा देखिए friends आपको हैंपर सबसे comment सवाल जो जो आपका सभी कर निकल के आ रहा था कि भाई यहां पर हमने आपना जो फ application को ध्यान पूर्वक पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि वहां पर कागा है कि आपको अपने फॉरम को ordinary post द्वारा बेजना है लेकिन friends यदि आपने अपना फॉरम यहां पर speed post रजिस्टर पोस्ट के द्वारा बेज दिया है तो भी आपको परेशान होने की कोई भी आ आप सकता नहीं है यहां पर फ्रेंट्स यहां पर आपका सभी का एडिमिट कार्ट जारी किया जाता है चाहे आपने speed post के द्वारा फॉरम बेजा हो चाहे आपने यह पर ordinary post चाहे आपने रजिस्टर पोस्ट आप सभी ने अपने आपने आपने आभीदन बेग किया हो कैसे आप अपने फॉरम सेंटरी के लिए आपने बेजा हो यहांपर सभी का एडिमिट कार आएगा और बिदावट किसी पर्सेंटेज के एडिमिट कार आएगा तो यहांपर आपको पता कैसे करना है कि भाई हमारा फॉरम यहांपर accept हो चुका है या reject हो चुका है तो अभी मैं आप सभी को इसके बारे में ही जानकारी देना चाहूँगा कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपका फॉरम एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हुआ है सबी को यह पता करने के लिए कि आपका फॉर रिजेक्ट हुआ है एक्सेप्ट हुआ यह पता करने के लिए आपको सिंपली गूगल पर जाना है और वहाँ पर आपको जाकर सर्च करना है रोजगार की खोज आप अपने गूगल ए क्रॉम ब्राउजर में जाकर आप सबी सामने जो रोजगार की खोड.com की जो ओफिशल वैप साइट है वो आप सभी के सामने नजर आ जाएगी आपको इसी पर आपको क्लिक कर देना है जैसे आप सभी क्लिक करेंगे आप सभी का जो आप सभी के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा आपको यह पर comment syllabus and notes आपको क्या करना है इस पर आपको click कर दिना होगा जैसे friends आप click करेंगे आपको यह पर नीचे की तरफ आप सभी को scroll करना है scroll करने के लिए आपको फिर से यहापर आपको आपको से मैं चीज बताना चाहँगो कि आपको यहापर एक बार refresh कर लेना है इससे आपका mobile का जो catch है वो आपको clear हो जाएगा आपको यहापर नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है यहापर आपको जानकारी देखने को मिल जाएगी इसके लावा जैसे आप सभी नीचे की तरफ आएंगे तो friends यह आपने वीडियो नहीं देखिए तो मैं आपको बतना चाहूँ आपको श्लेबस के बारे में जानकारी कि आपको किस-किस तविक से आपको यहापर question देखने को मिलेंगे वो आप सभी कहाएंपर जानकारी देखने को मिल जाएगी आपको क्या करना है? आपको नीचे लिक तरफ आना है यह आपके पास previous year question नहीं है तो मैं आप सभी को बतना चाहूँगा जो आपका 20 number का आपका exam होता है उसमें से आपके 17 से 18 question friends आपके previous year के आते हैं तो मैं आप सभी से यही कहना चाहूँगा यदि आपकी तयारी बहुत कम है आप एक average student है तो आपको यहाँ पर previous year question से तयारी करनी चाहिए आपके यहाँ पर 2019 से लेकर 2024 तक जितने भी Indian airport non comment की भरती में question पूछे गए उन सब की हमने एक PDF तयार कर लिया है आप सभी यहाँ से इस PDF को download कर पाएंगे फ्रेंट सभी इस PDF का जो prize है वो आपका 49 रुपे रखा गा है लेकिन जल्दी इस PDF का price यहाँ पर 99 रुपे कर दिया जाएगा तो आप जल्दी से इस PDF को buy कर लेना देखे फ्रेंट इसके बाद जैसे आप सभी यहाँ पर नीचे कितरह पाएंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा track your admit card यहाँ पर देखे यहाँ पर आपको देखने को मिल दरा इसके जड़ सामने आपको देखेगा check here आपको check here पर आपको click करना है जैसे आप check here पर click करेंगे जो आपकी post office की official website हो इस पर आप सभी आ जाएंगे देखे फ्रेंट जब भी आप अपने form को post office के दोरा बेज के आए होगे यदि आपने अपना form speed post है registered post के दोरा बेजा होगा तो आपको वहां से कि रसीद प्राप्त होई होगी फ्रेंट यदि आपने अपने registered post के दोरा अपना form बेजा तो आपको आर यू से स्टार्ट करके वहाँ पर एक नंबर मिलेगा एंडिंग होगी उसकी आई एंड से बीच में आपके कुछ डिजिट दिया होगे इस परकार का आपको नंबर मिल जाएगा इसी परकार यह दिया आपने रजिस्टर पोस्ट के द्वारा आप बेजा होगा तो भी आपको क्या करना है यहाँ पर आपको डालना है इसके बाद जो आपको यह पर कैप्चा कोड दिख रहा है इस कैप्चा कोड को यहाँ पर डालेंगे और इसके बाद आप सभी सर्च पर क्लिक कर देंगे जैसे फ्रेंट सर्च पर क्लिक कर देंगे तो आपको वहाँ पर जा आए यदि आपका वहाँ से forum वापस आ रहा है तो आप समझ जाए कि आपका forum किसी कारण से reject हो गया है आप इस परकार अपने जो admit card की आप सब यहाँ पर track record चेक कर पाएंगे कि आपका admit card आएगा या नहीं आएगा आपका forum accept हुआ है reject हुआ है यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को like करना दोश्क साथ share करना और आपके पास previous year question की PDF नहीं है तो friends आप previous year question की PDF जरूद डाउनलोड कर लें क्योंकि आपको यहाँ पर 17-18 question आपके previous year से ही आने वाले हैं आज की वीडियो माज अतना ही मिलता हूँ चैने वीडियो को साथ में तबता के लिए जैहिंच बारत